नमस्कार, सत्याग्रह डॉट कॉम पर आपका स्वागत है। मैं हूँ ज्योत्सना श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं दिनमान। आइए देखते हैं आज के प्रमुख समाचार।
राहुल गांधी का नरेंद्र मोदी पर बड़ा हमला, प्रधानमंत्री को दलित विरोधी बताया। उत्तर प्रदेश में बलात्कार के आरोपित भाजपा विधायक की मुश्किल बढ़ी, पीड़िता के पिता की पुलिस हिरासत में मौत। आज भारत बंद को लेकर केंद्र सरकार सतर्क, राज्यों को सुरक्षा बढ़ाने के निर्देश दिए। हिमाचल प्रदेश में बड़ा हादसा, स्कूल बस खाई में गिरने से 27 बच्चों सहित 30 की मौत। और कॉमनवेल्थ गेम्स के पाँचवें दिन भारत को बड़ी सफलता, तीन स्वर्ण सहित सात पदक जीते।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं दिनमान। अब समाचार विस्तार से। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तीखा हमला बोला है। सोमवार को राजघाट पर एक उपवास के बाद उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री दलित विरोधी हैं। राहुल गांधी का ये भी कहना था कि भाजपा की विचारधारा आदिवासियों और अल्पसंख्यकों को कुचलने की भी है।
कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि खुद भाजपा सांसद ये बात कहते हुए प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिख रहे हैं। राहुल गांधी के मुताबिक कांग्रेस देश को बांटने वाली भाजपा की इस विचारधारा के खिलाफ खड़ी रहेगी। कांग्रेस ने इस राष्ट्रव्यापी उपवास का आयोजन सीबीएसई पेपर लीक, पीएनबी घोटाला और दलित प्रताड़ना जैसे मुद्दों को लेकर किया था। हालाँकि इस दौरान पार्टी को तब शर्मिंदगी भी उठानी पड़ी जब उसके नेताओं की एक तस्वीर वायरल हो गई। तस्वीर में अजय माकन सहित कई बड़े कांग्रेस नेता एक होटल में स्वादिष्ट खाना खाते दिख रहे हैं। इस पर सवाल उठाते हुए भाजपा ने कांग्रेस के उपवास को उपहास करार दिया।
उत्तर प्रदेश में भाजपा विधायक कुलदीप सिंह सेंगर की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। उन पर बलात्कार का आरोप लगाने वाली 18 साल की एक लड़की के पिता की पुलिस हिरासत में मौत हो गई है। विपक्षी दलों का आरोप है कि ये मौत पुलिस की पिटाई से हुई है। इस घटना के बाद पाँच पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है।
पीड़िता ने रविवार को लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के घर के सामने आत्मदाह करने की कोशिश की थी। उसका आरोप है कि उन्नाव के एक विधानसभा क्षेत्र से विधायक सेनगर और उनके समर्थकों ने बीते साल जून में उसके साथ बलात्कार किया था। पीड़िता के मुताबिक पुलिस ने इस घटना की रिपोर्ट लिखने से इनकार कर दिया था। आत्मदाह की कोशिश के बाद उन्नाव पुलिस ने पीड़िता के पिता को गिरफ्तार कर लिया था।
आज भारत बंद की अपील को देखते हुए केंद्र सरकार ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं। गृह मंत्रालय ने राज्यों से कहा है कि वे सुरक्षा बढ़ाएँ और किसी अनुचित घटना को रोकने के लिए पर्याप्त इंतजाम करें। इनमें संवेदनशील इलाकों में गश्त बढ़ाना भी शामिल है।
बीते 2 अप्रैल को एससी एसटी एक्ट को कमजोर करने का आरोप लगाते हुए दलित संगठनों ने भारत बंद का आयोजन किया था। इसी के जवाब में कई दूसरे संगठनों ने आज बंद का ऐलान किया है। 2 अप्रैल को आयोजित बंद के दौरान बड़े पैमाने पर हिंसा हुई थी। इसमें 10 से ज्यादा लोग मारे गए थे। यही वजह है कि इस बार सरकार अतिरिक्त सतर्कता बरत रही है।
हिमाचल प्रदेश में एक बस के खाई में गिरने से 27 बच्चों सहित 30 लोगों की मौत हो गई। यह हादसा कांगड़ा जिले में हुआ। बस स्कूल की छुट्टी के बाद बच्चों को उनके घर छोड़ने जा रही थी। बताया जा रहा है कि इसी दौरान एक मोड़ पर ड्राइवर बस का नियंत्रण खो बैठा।
इस दुर्घटना में मरने वालों में बस का ड्राइवर और स्कूल के दो टीचर भी शामिल हैं। इस बस में कुल उनतालीस लोग सवार थे, जिनमें से बचे हुए कई लोगों की हालत बेहद नाजुक बताई जा रही है। राज्य के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने इस हादसे की मजिस्ट्रेट जाँच के आदेश दे दिए हैं। राज्य प्रशासन ने पीड़ित परिवारों के लिए पाँच पाँच लाख के मुआवजे की घोषणा भी की है।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं दिनमान और अब खेल समाचार। 21वें कॉमनवेल्थ गेम्स का पांचवा दिन भी भारत के लिए शानदार रहा। भारतीय खिलाड़ियों ने शूटिंग, टेबल टेनिस और बैडमिंटन के मुकाबले में तीन स्वर्ण पदक जीते।
टेबल टेनिस में भारतीय टीम ने ये स्वर्णिम सफलता 12 साल बाद पाई है। इससे पहले उसने 2006 में ऑस्ट्रेलिया में ही हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक जीता था। बैडमिंटन टीम ने भी कल इन खेलों में इतिहास रचा। उसने पहली बार इनमें स्वर्ण पदक जीता है। सोमवार को भारत ने कुल सात पदक अपने नाम किए। अब उसके कुल पदकों की संख्या 19 हो गई है। पद तालिका में वो फिलहाल ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन के बाद तीसरे पायदान पर काबिज है।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे थे दिनमान। कल इसी समय आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।